हेलो स्टूडेंट्स, एक क्वेश्चन आता है, derive relation for velocity and acceleration in simple harmonic motion. तो जैसे हमने डिस्प्लेसमेंट पढ़ा है, डिस्प्लेसमेंट मान लीजिए आप ले लेते हैं कि सिंपल हार्मोनिक मोशन में A cos omega t plus phi है, लेकिन मान लीजिए हमारा मोशन जनरल है, फाई हमने ज़ीरो ले लिया है, इनिशियल फेज ज़ीरो ले लिया है, तो ये एक्स हो गया। अब इसका जो अगर आप समय के साथ प्लाट देखेंगे तो ये ऐसे उतरेगा, और उसके बाद से अब इससे velocity अगर पाना है तो ये जो है x is A cos omega t, velocity के लिए क्या होता है, d x by d t होता है, rate of change of position. तो इस ऊपर वाले का आप करेंगे d x by d t position में, तो क्योंकि ए तो कांस्टेंट है तो वो ए तो बाहर निकल जाएगा, ए अब ये हो जाएगा d by d t of cos omega t. Cos omega t actually sine मतलब कॉस थीटा ही है, जिसका वैल्यू माइनस साइन थीटा होगा, तो ये हो जाएगा माइनस ए साइन थीटा, तो ओमेगा टी ही लिखेंगे। और लेकिन ओमेगा टी अगर देखें तो हमने डी बाई डी टी किया है, लेकिन यहाँ ओमेगा टी है, तो एक बार और ब्रैकेट बंद करके इसके आगे लिखते हैं d by d t of omega t. Omega constant होता है तो बाहर निकल जाता है, डी टी डी टी कट जाता है, तो ओमेगा बाएं तरफ आ जाता है, हो जाता है A omega sine omega t. तो velocity हो जाती है minus A omega sine omega t. तो यहाँ से आपको velocity मिल गई A omega sine omega t. Velocity का एक और भी रूप हो जाता है, अगर इसको लिखें तो ए ओमेगा को अगर आप बाहर रखें तो ब्रैकेट में लिख सकते हैं sine square omega t, sine square omega t, जिसको लिख सकते हैं one minus cos square omega t. तो ये ओमेगा बाहर रखिए और अंदर रखिए ए स्क्वायर, ये भी अंदर ले जा रहा हूँ किसी ज़रूरत से, one minus cos square omega t, bracket बंद।
अब अगर आप अंदर देखें तो जो भी है उसमें हो जाएगा माइनस ओमेगा और रूट में ए स्क्वायर और माइनस ए स्क्वायर का स्क्वायर ओमेगा टी, तो उसको आप एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर पोजीशन, क्योंकि ये जो एक्स है ये पोजीशन है, एक्स का वैल्यू होता है ए कास ओमेगा टी और उसकी जगह पे आ रहा है A square cos square omega T, इसलिए वेलोसिटी हो गया minus omega root A square minus X square. केवल वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड अगर लिखना हो तो ये केवल मतलब केवल omega under root A square minus X square लिख सकते हैं। और ग्राफ वगैरह प्लाट करना हो तो ये साइन वाला equation velocity is minus A sine omega T, इसको प्लॉट कर देते हैं, साइन फंक्शन हो जाएगा, जीरो से चलेगा निगेटिव डाउनवर्ड। और केवल वैल्यू निकालना हो तो इससे निकल जाएगा omega root A square minus X square. अब ये इक्वेशन ये बता सकता है मीन पोजीशन पर वेलोसिटी कितनी होती है। देखिए जब पार्टिकल ऑसिलेट करेगा तो मीन पे उसकी मैक्सिमम वेलोसिटी होगी, तभी तो वो दूसरी तरफ चला जाएगा। तो मीन पर एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, मीन पर एक्स का वैल्यू जीरो हो जाएगा, तो ये ए बाहर निकल आएगा, तो मैक्सिमम वेलोसिटी ओमेगा ए हो जाएगी, ओमेगा इंटू ए। अब सर्कुलर मोशन में अगर याद करेंगे वेलोसिटी इज आर ओमेगा और यहाँ पर है ए ओमेगा, तो जो फेजर बताए थे आप में, फेजर का लेंथ रेडियस के बराबर होता है, आर ओमेगा के जगह पर है, तो maximum velocity V M is omega A, इसके वेलोसिटी, इसे वेलोसिटी एम्पलीट्यूड कहते हैं। तो देखिए यहाँ लिखा है we is omega ए और वेलोसिटी का एक्सप्रेशन आया है minus omega A sine omega T plus phi, हमने फाई नहीं लिया है। इसी प्रकार से अगर देखिए ये तरीका बताया, V T is D by D T of X T, X के जगह पर ए कास ओमेगा टी रख के आगे बढ़ जाएँगे। इसी तरह से एक्सेलरेशन का भी हम लोग इक्वेशन प्राप्त कर सकते हैं। देखिए ये सब आया है कैसे, तो उसके लिए x is equal to कितना है, ए कास ओमेगा टी हमने माना है, वेलोसिटी आ गया है minus A sine omega T. अब acceleration प्राप्त करना हो तो ये हो जाएगा D V by D T, rate of change of velocity is the acceleration of the particle in SHM। तो डी बाई डी टी करेंगे तो भी यहाँ पर रख देंगे तो इज इक्वल टू हो जाएगा minus D by D T of V, तो भी में रख दीजिए ए sine omega t. तो ए कॉमन हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा, साइन ओमेगा का कास ओमेगा टी होगा और एक और ओमेगा आएगा, तो ये बचेगा माइनस ए। अच्छा, Velocity में हमने ओमेगा नहीं लिखा है, ओमेगा भी इधर है ना, ध्यान दीजिएगा, ओमेगा Velocity में एक ओमेगा ऑलरेडी रहता है, ओमेगा। अब d by d t of sine omega t, तो साइन ओमेगा टी हो जाएगा प्लस कास ओमेगा टी। फिर उसके बाद d by d t of फिर ओमेगा टी, उसमें से एक और ओमेगा निकल जाएगा, तो ये माइनस ए ओमेगा स्क्वायर और कास ओमेगा टी। अब देखिए ओमेगा स्क्वायर अगर ए और कास कास ओमेगा टी को मिला देना तो एक्स हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स हो जाएगा, माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स हो जाएगा। इसको आप करके देख लीजिएगा। तो acceleration in simple harmonic motion is proportional to displacement x और निगेटिव है, that is directed opposite to the displacement. अगर फोर्स ऑन पार्टिकल देखें तो मास इंटू एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, फोर्स हो जाएगा। तो इधर भी मास से मल्टीप्लाई करिए, इधर भी, तो force is proportional to displacement और directed opposite to the displacement. तो ये हो गया एक्सेलरेशन। इस इक्वेशन से मैक्सिमम acceleration कितना होगा, कास का वैल्यू जब मैक्सिमम हो जाएगा वन हो जाएगा, तो वो वैल्यू हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर ए। तो maximum acceleration A M is omega square A, इसे acceleration का एम्पलीट्यूड कहेंगे। कई बार आता है कि जो है ग्राफ प्लाट कीजिए, तो डिस्प्लेसमेंट है ए कास ओमेगा टी, तो आ, इसको टाइम पर प्लाट कराया गया है, तो और ये डिस्प्लेसमेंट इधर है मीन के अबाउट, तो टाइम ज़ीरो पर ये ज़ीरो कॉस वैल्यू वन हो जाएगा, तो यहाँ दिखाया गया है प्लस पर। और टाइम जब जो होगा, मान लीजिए कि टाइम हो जाता है टी बाई फोर, तो ओमेगा टी कितना हो जाएगा, ओमेगा हो गया टू पाई, एक minute, omega into T by four मान लीजिए ये हो जाएगा ओमेगा टी। और omega t theta two pi होता है ना, याद करिए omega is two pi by T, तो ओमेगा कितना हो जाएगा, टू पाई हो जाएगा, omega into T two pi होगा, क्योंकि omega by two pi is T होता है। तो ये हो जाएगा टू पाई बाई फोर, तो ये हो जाएगा पाई बाई टू, तो एंगल हो जाएगा पाई बाई टू। तो जब आपने क्वार्टर लिखा टी बाई फोर तो ये वैल्यू हो जाएगा पाई बाई टू, तो यहाँ कास का वैल्यू ज़ीरो हो जाएगा, तो ये ज़ीरो दे देगा। इसी तरह से टी बाई टू जब यहाँ रखेंगे एंगल तो यहाँ पर आ जाएगा और भरते चले जाएंगे, थ्री टी बाई टू पर यहाँ पर आएगा, थ्री टी बाई फोर, और यहाँ पर पूरा टाइम पीरियड टी रखेंगे तो टू पाई आ जाएगा, तो cos two pi value one हो जाएगा। तो मतलब आपने प्लॉट कर दिया, ये डिस्प्लेसमेंट ऐसे हो गया। Velocity का इक्वेशन मिला था minus A omega sine omega T, ये सब आपको याद रहना चाहिए। दूसरा इक्वेशन क्या मिला था, मैग्नीट्यूड अगर लिखें, चलिए minus A square minus X square था। तो ये दूसरा वाला इक्वेशन जो है ना वो प्लॉट करने में कोई मदद नहीं करता है। पहला वाला इक्वेशन बताएगा माइनस में चलेगा, देखिए माइनस में साइन वे और ये साइन ओमेगा टी है तो प्लस में तो ऐसे चलती है, लेकिन माइनस में साइन वेव ये नीचे से उतर के बढ़ी है। कैसे बढ़ी है वो देखिए, टाइम ज़ीरो पर साइन ज़ीरो हो जाएगा तो ज़ीरो हो जाएगा। टाइम यहाँ पर देखिए, ये यहाँ से यहाँ तक पूरा टाइम पीरियड टी है तो ये टी बाई टू होगा और ये टी बाई फोर समय होगा। तो इसलिए टी बाई फोर पर चेक कराता हूँ, यहाँ पर रखेंगे तो omega into T by four होगा, ओमेगा टी टू पाई के बराबर होता है, टू बाई बाई फोर होगा, मतलब ये कितना हो जाएगा pi by two. Pi by two में साइन कितना होगा, वन हो जाएगा। तो जब ये वन होगा तो ये भी मैक्सिमम हो जाएगा, तो इस पॉइंट पर ये मैक्सिमम निगेटिव हो जाएगा, ये पॉइंट ये हो जाएगा टी बाई फोर पर, टी बाई फोर समझिए और नहीं तो इसको क्या समझिए, पाई बाई टू पर ये मैक्सिमम निगेटिव हो गया, मतलब साइन उल्टा चल जाएगा। और acceleration, acceleration क्या आया था, minus A omega square sine omega T. तो ये साइन के हिसाब से चलेगा, माइनस में ये भी चलेगा। तो एग्जैक्टली वो साइन नहीं, नहीं साइन नहीं था, ये कॉस था, आप याद करिए।
क्योंकि दो बार डिफरेंशियल हुआ था कास हुआ था, तो माइनस में होगा कास होगा, तो माइनस में कास का मतलब है ये प्लस में कास है तो माइनस मतलब ऐसे चलेगा। तो नीचे देखिए एक्सेलरेशन का, ये जो है एक्सेलरेशन है, ये इधर से चलेगा। इसका एम्पलीट्यूड में ओमेगा स्क्वायर ए एम्पलीट्यूड लिखा है, मतलब maximum acceleration omega square A होता है। क्यों? A is equal to minus omega square A cos omega t. Cos one होगा तो मैक्सिमम होगा और ये maximum amplitude omega square A होगा, तो ये इसके अबाउट ऑसिलेट करेगा। तो ये तीनों प्लाट आप ध्यान रखिएगा, वहाँ पर डिटेल नहीं देना होता है, बस इन तीनों को प्लाट कर देना होता है। वीडियो के लास्ट में फिर उन इक्वेशंस को ड्रा करके दिखाता हूँ। मान लीजिए कि डिस्प्लेसमेंट हमने सेलेक्ट कर लिया ए कॉस ओमेगा टी, तो वेलोसिटी निकालने के लिए d x by d t करेंगे, तो ये बनेगा ए और उसके बाद कास का हो जाएगा minus sine omega t omega t, और फिर इसमें गुणा हो जाएगा ओमेगा का, तो ये दे देगा minus A omega sine omega t. इसके बाद से अगर एक्सेलरेशन करना हुआ तो d v by d t होगा, तो इसका d v by d t करेंगे तो एक और ओमेगा आ जाएगा, माइनस ए ओमेगा स्क्वायर और साइन का कास हो जाएगा कास ओमेगा टी। इसमें ए और कास ओमेगा मिल करके ये एक्स हो जाएंगे, क्योंकि x is a cos omega t, इसलिए acceleration is equal to minus omega square x हो जाएगा। तो एक्सेलरेशन एक्स के प्रोपोर्शनल होता है, अगर मास से गुणा कर देंगे तो फोर्स प्रोपोर्शनल हो जाएगा एक्सेलरेशन के निगेटिव में। तो सिंपल हार्मोनिक मोशन में acceleration proportional to displacement and directed to the mean position होता है, या force on the acceleration oscillator is proportional to the displacement of the oscillator and directed opposite to the displacement, that is directed toward the mean position. Thank you.